पिछड़ी जातियों और दलितों की ज्यादा आबादी के बावजूद साल उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ तक Bihar कांग्रेस में सवर्णों का वर्चस्व रहा है। कांग्रेस में वर्चस्व रहने का मतलब था सत्ता में वर्चस्व रहना। इसकी वजह यह थी कि सवर्ण आर्थिक और शैक्षणिक रूप से मजबूत थे। उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव तक कांग्रेस के नेतृत्व में सवर्णों का प्रभाव बना रहा। हालांकि इसी दौर में सवर्ण नेतृत्व को एहसास हो गया था कि गैर सवर्णों को सत्ता में भागीदारी से लंबे समय तक रोका नहीं जा सकता है। इसका एहसास साल उन्नीस और खासकर उन्नीस सौ बासठ के Bihar विधानसभा चुनाव के बाद ही हो गया था। यह Bihar की राजनीति और कांग्रेस पार्टी के लिए एक अहम परिघटना थी। Bihar के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह का निधन जनवरी 1961 में हुआ था। श्री बाबू जब तक जिंदा रहे तब तक Bihar में मुख्यमंत्री रहे। श्री बाबू के निधन के बाद Bihar की राजनीति ने एक अलग ही करवट ले ली। फरवरी 1961 में विधायक दल के नेता का चुनाव हुआ और इसमें भूमिहार विरोधी खेमा विनोदानंद झा के नेतृत्व में पूरी तरह से एकजुट हो गया। विनोदानंद झा ने इस चुनाव में भूमिहार जाति के महेश प्रसाद सिन्हा को मात दे दिया। विनोदानंद झा Bihar के नए मुख्यमंत्री बने। Bihar की राजनीति में यह पहली बार हुआ था कि कोई ब्राह्मण मुख्यमंत्री बना था। दिलचस्प यह है कि 1938 तक Bihar कांग्रेस वर्किंग कमेटी में एक भी ब्राह्मण सदस्य नहीं था। श्री बाबू के निधन के बाद Bihar की राजनीतिक गुटों में व्यापक बदलाव आया। सवर्णों के बीच ही सत्ता के लिए गुटबाजी तेज होने लगी। 1961 में जब महेश प्रसाद सिन्हा की हार हुई तो इसकी बड़ी वजह थी ब्राह्मण, राजपूत और कायस्थों का एक होना। श्री बाबू के निधन का और anugrah narayan sinha के निधन के बाद भूमिहारों और राजपूतों में उस कद का कोई नेता ही नहीं था। राजपूतों का एक तबका anugrah narayan sinha के बेटे सत्येंद्र नारायण सिन्हा के नेतृत्व में आया तो एक तबका विनोदानंद झा के साथ रह गया। श्री बाबू और anugrah narayan sinha के जिंदा रहते Bihar में कांग्रेस दो ध्रुवों में थी, लेकिन इन दोनों नेताओं के निधन के बाद कांग्रेस में कई गुट हो गए। आधुनिक Bihar के निर्माण में इन दोनों नेताओं की बड़ी भूमिका रही। Bihar की राजनीति में श्री कृष्ण सिंह और अनुग्रह बाबू की जोड़ी की मिसाल दी जाती है। Anugrah narayan sinha श्री कृष्ण सिंह के मुख्यमंत्री में उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री थे। दोनों नेताओं के बीच भरोसे और दोस्ती की कई कहानियां हैं। दूसरी तरफ कई लोग इन दोनों नेताओं के बीच जातीय टकराव यानी भूमिहार बनाम राजपूत की भी बातें कहते आए हैं। क्या वाकई दोनों नेताओं के बीच किसी किस्म का कोई जातीय टकराव था? उस दौर को करीब से देखने वाले बुजुर्ग सीपीएम नेता गणेश शंकर विद्यार्थी इसे सिरे से खारिज करते हैं। वे कहते हैं कि दोनों नेताओं के बीच इतना प्रेम था कि लोगों ने इन्हें एक दूसरे को गले लगाकर रोते हुए भी देखा है। विद्यार्थी कहते हैं, Bihar में उन्नीस में अंग्रेजों के टाइम में पहला कांग्रेस मंत्रिमंडल बना। इसमें दोनों नेताओं के बीच पूरी सहमति थी। 1946 में श्री बाबू के नेतृत्व में सरकार बनी, उस वक्त भी कोई दिक्कत नहीं थी। उन्नीस सौ बावन में चुनाव हुआ तो उस वक्त भी कांग्रेस श्री बाबू और अनुग्रह बाबू के नेतृत्व में एक होकर लड़ी थी। तो आखिरकार ये दूरी कैसे आ गई इन दो बड़े नेताओं के बीच? श्री बाबू और अनुग्रह बाबू के रिश्तों में सबसे अहम मोड़ आया उन्नीस सौ सत्तावन के Bihar विधानसभा चुनाव के बाद। विद्यार्थी बताते हैं उन्नीस सौ सत्तावन में संकट आया। केबी सहाय के लोगों ने दोनों के बीच विभेद डालना शुरू कर दिया। इस विभेद की बागडोर अनुग्रह बाबू के बेटे सत्येंद्र नारायण सिन्हा ने संभाली। अनुग्रह बाबू श्री बाबू के खिलाफ बिल्कुल खड़ा नहीं होना चाहते थे। इसमें मुख्य भूमिका उनके बेटे की ही रही। विद्यार्थी बताते हैं, राजपूतों का एक गुट अनुग्रह बाबू को चढ़ा रहा था। जाहिर है नतीजा श्री बाबू के पक्ष में गया। श्री बाबू की जीत तो हुई तो अनुग्रह बाबू उनके घर पहुंचे और दोनों गले मिलकर रोए थे। अनुग्रह बाबू ने कहा कि कुछ नासमझ लोगों के चक्कर में वे फंस गए थे। ऐसा नहीं है कि विधायक दल के नेता के चुनाव में राजपूत विधायकों ने अनुग्रह बाबू का ही साथ दिया था। बड़ी संख्या में राजपूत विधायक श्री बाबू के भी साथ थे। उन्नीस सौ सत्तावन में ही जयप्रकाश नारायण ने श्री कृष्ण सिन्हा को लिखे पत्र में कहा था, आपकी सरकार को लोग भूमिहार राज कहते हैं। गणेश शंकर विद्यार्थी कहते हैं कि जेपी के इस आरोप में कोई दम नहीं था। सच यह है कि उन्होंने केबी सहाय के लिए ऐसा आरोप लगाया था। वे कहते हैं उस वक्त कायस्थों की एक मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग के बाद उन्होंने श्री बाबू पर बेबुनियाद आरोप लगाए थे। उस आरोप में उन्हें जातिवादी बता दिया था। विद्यार्थी कहते हैं केबी सहाय और महेश प्रसाद सिन्हा उन्नीस सौ सत्तावन में चुनाव हार गए। हार के बाद श्री कृष्ण बाबू ने महेश प्रसाद सिन्हा को खादी बोर्ड का चेयरमैन बना दिया, लेकिन केबी सहाय को कुछ, कुछ नहीं बनाया। केबी सहाय कायस्थ थे और महेश प्रसाद सिन्हा भूमिहार। श्री बाबू ने महेश प्रसाद को भूमिहार होने से चेयरमैन नहीं बनाया था, बल्कि इसलिए बनाया था कि स्वतंत्रता की लड़ाई में उन्होंने श्री बाबू की खूब मदद की थी। जेपी ने केबी सहाय के लिए बेबुनियाद आरोप लगाए थे, इसमें तनिक भी सच्चाई नहीं थी। सच तो यह है कि जेपी भूमिहार विरोधी थे।